Hello everyone, welcome to my channel. I am Neha Narang. तो आइए आज का लेक्चर स्टार्ट करते हैं। आज जो है भैरव सहाय जी के जीवन के बारे में पढ़ेंगे। इनकी बायोग्राफी जो है डिटेल से आज हम पढ़ेंगे। इनका जन्म कब हुआ, इनकी मृत्यु कब हुई, इनको कौन कौन से पुरस्कारों से जो है सम्मानित किया गया और भैरव सहाय जी का दूसरा नाम क्या था जिनसे इनकी जो है बहुत ज़्यादा पहचान रही। तो ये सब जानने के लिए आपको वीडियो जो है कंप्लीट देखना होगा। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। भैरव सहाय जी बचपन से ही क्रोधी तथा तेजस्वी थे। उनका जो स्वभाव था वो क्रोधी, मतलब क्रोधी स्वभाव के थे। उनको क्रोध जो है बहुत जल्दी आ जाता था, गुस्सा बहुत जल्दी आ जाता था। इस कारण से इनका जो नाम है वो भैरव सहाय रखा गया। बनारस बाज के प्रवर्तक राम सहाय ने जब साधु वेश धारण कर लिया तब उन्होंने अपने भाई गौरी सहाय के पुत्र भैरव सहाय को अपना शिष्य बना लिया। राम सहाय जी ने भैरव सहाय को अपना शिष्य बनाते हुए कहा कि यह मेरा अंतिम शिष्य है। भैरव सहाय जी प्रसिद्ध तबला वादक रहे। पाँच वर्ष की आयु में ही भैरव सहाय ने राम सहाय से तबला वादन की शिक्षा लेनी जो है शुरू कर दी। तो यानी कि इनके जो गुरु रहे वो राम सहाय जी रहे। छह वर्ष में राम सहाय जी ने इन्हें तबले की कुंजी दे दी। इनका रियाज प्रतिदिन बढ़ने लगा। काशी के नीची बाग मोहल्ले में स्थित आस भैरव की मूर्ति का प्रतिदिन पूजन तथा दर्शन करना और तबले का अभ्यास करना इनके जीवन का लक्ष्य बन गया। इन्होंने अपने परिश्रम के बल पर सफलता प्राप्त करते हुए अपने घराने तथा बनारस बाज का नाम उच्च शिखर तक पहुंचाया। इनका जो घराना था वो बनारस था। भैरव सहाय कायदे के सम्राट माने जाते थे। सरलता और सहृदयता के कारण इनकी लोकप्रियता काफी बढ़ती गई। अठारह वर्ष की आयु में ही भैरव सहाय ने अपनी वादन शैली में वह बात पैदा कर दी जो उनके पूर्वज भी नहीं कर सके थे। अपने तबला वादन से ये श्रोताओं एवं गुणीजनों को आश्चर्य में डाल देते थे। मतलब श्रोता यानी कि सुनने वाले जो थे या फिर गुणीजन जो थे वो हैरान रह जाते थे उनके तबले वादन से, तबले जिस जिस तरीके से वो तबला बजाते थे। इनके गौरव गौरवर्ण कांतिमय चेहरे पर दाढ़ी जो है बढ़ती जा रही थी। सिर के बाल लंबे हो गए थे। दोनों आंखें एक सी न होकर कुछ टेढ़ी तिरछी थी। इन सब बातों के कारण इनका व्यक्तित्व कुछ भयानक तथा डरावना सा प्रतीत होता था। कुछ लोगों का विश्वास था कि भैरव सहाय को भैरव का इष्ट है। नेपाल के राणा जंग बहादुर सिंह ने जब अपने यहाँ एक विशाल संगीत समारोह का आयोजन किया तो उसमें भैरव सहाय जी को भी आमंत्रित किया गया।
वहाँ भारत के प्रसिद्ध सरोदवादक नियामतुल्ला खां के साथ जब एक दिन संगति करने का अवसर इनको प्राप्त हुआ तो गत शुरू होते ही दोनों धुरंधर कला मर्मज्ञ एक से एक नवीन छंद, लय तथा तोड़ों का काम दिखाने लगे। इनकी लड़त देखकर बड़े बड़े गुणीजन बड़े बड़े गुणीजन चकित रह गए। नियामतुल्ला ने तो यहाँ तक कह दिया, ये भैरव सहाय तबलिया नहीं फरिश्ते हैं। इनकी उंगलियों को खुदा ने आंखें दे दी हैं, इसीलिए साथी कलाकार के सब गत जोड़े इन्हें तत्काल दिखाई देते रहते हैं। भैरव सहाय भैरव सहाय के नाम से अधिक प्रसिद्ध थे। इनका जो जन्म है 1815 के लगभग और निधन मार्च सन अठारह सौ चौरानवे में हुआ था। Thank you. आपको मेरा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा। Thank you.